के बाद पूरे राजद सहित तमाम जो मामले हैं उनको तेजस्वी यादव खुद संभाल रहे हैं। हमारे साथ तेजस्वी यादव जी हैं। तेजस्वी जी, कैसे तमाम चीज़ों में सामंजस्य बैठा पा रहे हैं?
नहीं, कोई नया परिस्थिति नहीं है राष्ट्रीय जनता दल के लिए, और पहले भी राष्ट्रीय जनता दल के सामने ये परिस्थिति आई है और आप इतिहास देख सकते हैं किस प्रकार से जब जब विपदा आती है पार्टी पर या हमारे नेता पर, तो बिहार की जनता हमेशा साथ देती है, खड़ी रहती है एक पैर पर, और पूरी तरीके से सब लोग गोलबंद होकर के हम लोग कई लड़ाइयाँ जीत चुके हैं। ये कोई नई परिस्थिति नहीं है। और बिहार में जिस तरह से डबल इंजन की सरकार है, गरीब की चिंता नहीं, मजदूर की चिंता नहीं, किसानों की चिंता नहीं, युवाओं की चिंता नहीं, कोई विकास का काम नहीं हो रहा, भ्रष्टाचार घोटाले पे घोटाला, लेकिन कोई कार्रवाई उधर नहीं हो रही है। तो हम लोग सब लोग बिहार की जनता देख रहे हैं, किसी को विधवा पेंशन नहीं मिल रहा है, किसी को चिकित्सा में जो प्रॉपर जो है स्ट्रेचर नहीं मिल पा रहा है, ठेलों पे लाश ले जाया जा रहा है, शिक्षा की स्थिति बद से बदतर हो गई है, एक भी विश्वविद्यालय का समय पर परीक्षा नहीं होता। तो सारे इशू को लेकर के हम लोग जाएंगे। अब जिस तरह से प्रशासन दलित पर लाठी बरसाने का काम कर रहे हैं, तो सारी चीज़ें हैं, जनता तो खिलाफ में है इस मौजूदा सरकार के। तो हम लोगों में कोई कमी नहीं, लालू जी को साजिश के तहत फंसाया गया है, सब लोग जानते हैं, और फंसाने वाले लोग कौन-कौन हैं, यही भाजपा और जनता दल यूनाइटेड के नीतीश कुमार लोग हैं। तो वो कोई संकट जो आता है, हम लोग सब लोग मिल बांट करके, हम लोग मिल करके लड़ने का काम करते
बक्सर में जो घटना हुई है, जैसा कहा जा रहा था कि काम नहीं होने के विरोध में इस तरह की घटना हुई, लेकिन कहा जा रहा है कि आप लोग पे आरोप लगाया जा रहा है जदयू के द्वारा कि आप लोगों ने प्रायोजित कराया था उस घटना
हैं। वो उनकी सरकार है, हम लोगों ने कुछ कराया है तो हम लोगों पे कार्रवाई करें। ये तो देखिए, खाली अपनी विफलताओं को छुपाने के लिए ग्रामीणों ने, महिलाओं ने, सब लोगों ने जिस हिसाब से विरोध किया, वो क्या चाह रहे थे? वो यही चाह रहे थे कि जितनी योजनाएं हैं महादलित टोलों में भी काम हो, और मुख्यमंत्री से मिलना चाह रहे थे, मिलने नहीं दिया जा रहा था, उल्टा लाठी बरसाया गया उन लोगों पर। तो वो आक्रोश में, हालांकि हिंसा का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए था ग्रामीणों को, लेकिन महादलित परिवार के लोग बताइए, उस टोलों में मुख्यमंत्री उतरना नहीं चाहता, मिलना नहीं चाहते। उनका क्या मांग था कि जितने सात निश्चय के जितने योजनाएं हैं, सड़क गली, नली गली, पक्का सड़क हो और आपका शौचालय का निर्माण हो, कम से कम एक बार मुख्यमंत्री जी आएँ, अपने अधिकारियों को जिस हिसाब से मतलब कि ठगने का काम कर रहे हैं उनके अधिकारी लोग, कोई काम नहीं हो रहा महादलितों के टोलों में। तो सात निश्चय में ये नियम है, हम लोग थे कैबिनेट में, हम लोग पास किए थे कि प्रायोरिटी में महादलित टोलों को पहले प्रायोरिटी दी जाए, वहाँ पहले काम होना चाहिए, लेकिन वहाँ काम नहीं हुआ। तो ये तो आक्रोश था क्योंकि विकास नहीं हो पाया। इसी विफलताओं को छुपाने के लिए हम लोगों पे आरोप लगाने से उससे क्या फ़र्क पड़ रहा है? आरोप कौन लगाया है, उसका कोई वैल्यू है?
जी,
कोई जानता है उनको जो आरोप लगा रहे हैं? तो इन लोगों के को जो करना कीजिए, ये लोग तो बेईमान लोग बैठ गए हैं, चोर दरवाजे से सरकार में बैठे हुए लोग। जनता जिसको वोट दिया वो कारागार में है, जिसको वोट नहीं दिया वो चोर दरवाजे से सरकार में। ये तो बिहार की जनता कह रही है। तो ये सब लोग बहरूपिया लोग हैं, अफवाह फैलाना, धर्म की राजनीति करना, जातिपात फैलाना, ये पक्षपात नहीं तो और क्या है।
कि आप महादलितों को इग्नोर कर रहे हैं। जो अंतिम पैदान पे खड़ा व्यक्ति है, आदिवासी है, एक और बक्सर की घटना, बगल की घटना है, कैमूर के इलाके में आदिवासी को मार मार करके शराब का झूठा आरोप लगा करके जान ले लिया पुलिस वाला, मार दिया उसको, और जो डेड बॉडी है वो भी नहीं दिया परिवार के लोगों को, ऐसे डिस्पोज कर दिया।
यानी कानून कानून व्यवस्था भी ध्वस्त है।
तो ये कानून व्यवस्था है कहाँ? शराब अभी भी मिल रहा है, पी पी करके लोग गैंगरेप कर रहे हैं। भागलपुर में लगातार दलित महिलाओं के साथ, बच्चियों के साथ शराब पी करके बलात्कार करने की वारदातें आई हैं। कहाँ कोई कुछ हो रहा है?
अच्छा, जे
अब तो क्योंकि बीजेपी की सरकार है तो बीजेपी का साबुन से नहा लिया है लोग तो पाप धुल गया है। अब जंगल राज नहीं होगा वहाँ पर, क्योंकि बीजेपी गंगा मैया में हम लोग सुनते थे कि गंगा मैया में जाइए तो पाप धुल जाता, लेकिन अब तो बीजेपी में चल जाइएगा तो पाप धुल जाएगा, ये स्थिति आ गई है।
अच्छा तेजस्वी जी, लालू यादव से आप मिलने गए, एक आम कैदी को भी अगर जेल में जाता है तो मिलने की सुविधा दी जाती है, पुत्र हो या जो उसके चाहने वाले हो, लेकिन इस तरह का झारखंड सरकार पर क्या लग रहा है आपको, आखिर ऐसा पाबंदी क्यों लगाया गया है लालू प्रसाद यादव से मिलने के लिए?
ये लोग डरे हुए लोग हैं, सबसे ज़्यादा डर इनको लालू जी से है। और बिहार में ये साबित कर दिया है, चाहे मोदी जी आए या कोई आए, सब उल्टे पांव लौट कर चले गए। जो गलत फलत भ्रम फैलाने की स्थिति थी, तो डर जो है लालू जी से ज़्यादा है। लेकिन जो नियम कायदा है, कम से कम हम पुत्र हैं, पुत्र को मिलने का समय है, सोमवार की बात की गई थी, इसलिए हम आए थे। मिलने दिया गया नहीं, वो भी पाँच मिनट मिलने दिया गया। तो ये तो कम से कम इतने दूर से हम लोग आए तो स्वास्थ्य की हम लोगों को चिंता रहती है, तो उस चीज़ों में तो ध्यान रखना चाहिए। लेकिन आधी प्रक्रियाओं में उलझा के रख दिया गया, फिर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में चले गए, कभी कुछ कभी कुछ, आधा समय तो वहीं किल कर दिया गया। तो ये सारी परिस्थितियाँ वो लोग जानबूझ करके उत्पन्न पैदा कर रहे हैं, लेकिन उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। लालू जी सबों के दिल में बसे हुए हैं। लालू जी एक विचारधारा का नाम है। लालू जी भले ही शरीर हम लोगों के साथ ना रहें, लेकिन उनकी विचार, उनका जो विचारधारा है हम लोगों के साथ है।
अंतिम एक सवाल है, लालू जी जब भी कोई मामले में फंसे हैं उनके प्रति लोगों का जो समर्थन है वो बढ़ते गया है। इस बार भी क्या लगता है कि जो आम लोग हैं वो जो आम भाषा में एक शब्द यूज होता है कि लालू जी को तो फंसा ही दिया गया, पुत्र को भी फंसाने की कोशिश हो रही है, क्या लगता है एक गोलबंद हो रही है बिहार झारखंड या जो जनता है?
अरे सच्चाई दिखता है ना, कार्रवाई सिर्फ एक परिवार पे बार बार कार्रवाई हुई, 96 से लेकर के 2018 एक ही जगह रेड, एक ही परिवार पे कार्रवाई। हम लोग डीए के सुप्रीम कोर्ट से जीत गए। जब आय से अधिक संपत्ति है ही नहीं, सुप्रीम कोर्ट कहता है, तो ये फिजूला बात है। लेकिन अमित शाह का बेटा 16,000 गुना का मुनाफा कर देगा तो कुछ नहीं जांच होगा। अभी जो जस्टिस लोहा वाले मसले में जो भी वारदात जो चल रही है घटनाएं, लेकिन उस पर कोई जांच नहीं होगी। तो ये तो है ही ना, बीजेपी में जो रहेगा उस पर तानाशाह की सरकार है और हर जगह ये लोग डराने का, धमकाने का ये लोग काम करता है। तो उससे जनता सब देख रही है, सब तो सामने ही है कि अमित शाह के बेटे पे क्यों नहीं कार्रवाई हो रही।
क्यों नहीं हो रही, क्या कारण है? कहीं ना कहीं से डर है हम लोगों की हो रही है, तो हम तो कह रहे हैं कि करो, मेरा करो, फिर दस साल बाद और करना तो फिर करो, और ये लोग करेगा ही करेगा अगर जब सत्ता में ये लोग आएगा तो। अभी मेरी शादी नहीं हुई, अगर मेरा बच्चा होता आठ महीने का तो उस पर भी केस कर दिया होता, तो ये लोग इस स्तर पे आ गया है, तो ज़्यादा कुछ नहीं।
तो तेजस्वी जी मान रहे हैं कि लालू प्रसाद यादव को जो है फर्जी मामले में फंसाया गया है और अगर भाजपा जो है जितना ज़्यादा लालू प्रसाद यादव को और उनके दल को बर्बाद करने की कोशिश करेगी, उनका दल उतना ही आगे बढ़ेगा। सहयोगी।